Hey guys, welcome us again, मैं हूँ आपकी दोस्तों पूनाबल पर फिसे स्वागत करती हूँ आपका अपने चैनल में और आपने से बहुत सारे टीचर्स हैं, पैरेंस हैं, इस चीज़ को लेकर बड़े परिशाने के टेबल्स जो हैं उनके सिलेबस में आगे हैं, कैसे सिखाएं, क्या उन्हें रटाना सही रहेगा तो आप लोग को मैं बता दू कि रटाना, तो यानि आप उन्हें बच्चे के साथ ना नाइन साफी कर रहे हूँ आप कोई भी टॉपिक ये लेके चल रहे हूँ कि आप उसे रटाओगे और उसे हमेशा के लिए समझ में आ जाएगा कि आप उसके दिमाग में बैट जाएगा तो आपको करना क्या है फिर? देखिए दोस्तों आपके साथ ब्रको साइंटिफिक सा तरीका मैं शेयर करने जा रहे हूँ कि अगर आप अपने बच्चे के लाइफ में टेबल्स उन्हें समझाना चाते हैं तो ये बता ही ये रियल लाइफ में टेबल्स का एक्जापल क्या होता है टेबल्स कोंड क्यों यूज करते हैं? आपने सीधा सा उनके साथ टू पैंसल लेनी तू और पैंसल लेनी तो आपने खाए कि अच्छा बताओ ये कितनी है? टू ये कितनी है? टू दोनों को जोड़ा कितनी होगे? फोर इन्ये टू फैंसल डू पैंसल गर्लापा जोरी है बॉरौ ऑफ टनल को बता घौरल एंसला,इना पनतास है एह कि या यानि कि आप उन्हेर बता रहें कि आप्को टू टू पैंसल स능 हैं वो तीन बार दिखाई है जब प्रैक्टिकली आप इस एक्जाम्पल को करते हैं बच्चों को तो concept क्लियर होता है कि टू-डू-पैंसल मैंने तीन बार दिखाई तो six हो गई ऐसे ही टू-डू-पैंसल में four तो टाइमसल जब आपको दिखाऊंगी तो कितनी हो जाएंगी काउंट करेगा बच्चा अच्छा एट हो गई यानि वो उस concept को समझ रहे कि यह दो-दो चीजे चार बार दिखाई गई तीन बार दिखाई गई पांच बार दिखाई गई दोनों concept कि दो-दो-दो-दो इन्हें आपने एड किया है तब यह पांच बार दिखाने पर 10 हुई है addition plus times का फंटा times यानि 2 times 4 equals to 8 यह चीज उन्हें समझ में आएगी इसे बोलते है repeated addition जी हा दोस्तो जब आप यह repeated addition बच्चे को दिखाएंगे कि आपने दिखाया 5 ठीक है 5 plus 5 equals to 10 very good but 5 दो बारा है ना 5 into 2 किया है इसलिए बिटेना है 5 plus 5 plus 5 equals to 15 but 5 कितनी बारा है कितने times है 3 times यानि 5 into 3 equals to 15 दोनों चीज़े बिकुल बराबर होती है इसी तरीके को इस concept को उल्टा करके भी दिखा सकते हैं कि 3 into 5 का concept की दोनों बराबर रहते हैं और ये बच्चे को तभी सबसे ज़्यादा समझ में आता है जब आप उसे images की help से चीज़े को समझाते हैं क्लास में उस चीज़ का demonstrate करके या घर में उस चीज़ को demonstrate करके बच्चे को इस चीज़ समझाते हैं इसके लिए बहुत सारी वक्षीट में आपके साथ share कर रही हूं इस तरह कि बहुत simple images होती है जो आप अपने बच्चे के साथ बनाएं और उसे करने के लिए दे मेरा बच् इन टेबल को याद करने लगा है और एक चीज सबसे जरूरी कि आपने याद करने के लिए दे रहे हैं आप तो कभी नी की पूरा पहाड़ा एक बार में याद करके और सुने ना बच्चा डर चाता है एक तो उसे concept समझ में आ रहा है उससे ओपर एक चीज आपने उसे रट फिर images की help से आप उसे समझाएंगे फिर दूसरे नंबर के साथ आप इससे try करेंगे आपने मालीजा 5 का टेबल बच्चे के लिए इंट्रड्यूस कर रहे है तो आप क्या करें 5 से लेकर टोटल 1 से लेकर 50 तक पूरी counting कर दीचे और कह दीजे बच्चे से कि हर 5 नंबर को आप पादा आएगा उसे कर देना 10 ठीक है अब जो यह बच्चे ना जिनके आपने कलर किया यह बीमार रोलें बाकी लोगों में बीमारी ना फैलाए इनने बाकियों से अलग कर दो तो क्या करेंगे सब को उन्हें अलग कर देगा तो जब वो देखेगा कि अरे वा तुमने तो बेटा 5 का टेबल इंटोड्यूस कर दिया बहुत अच्छा तो यह चीज़ आप क्लास में भी कर सकते हैं इविन यही पैटर्न आप अपनी डेमो क्लास में भी ले सकते हैं कहते हैं तो देखना आपका सेलेक्शन भी हो और आपके बच्चों को आप पसंद आएंगे क्यों किस वज़े से अपने लाइफ में हम उन्हें इंटोड्यूस करते हैं जब आप यह बच्चों को समझाएंगे तो डेफिनिटली बच्चे जो है आपके मोरीद हो जाएंगे तो उमीद करती हूं कि आपको समझ में आएगा कि बच्चों को टेबल की इस तरीके से इस प्लस डेमो क्लास के टॉपिक्स डेफिनिटली में हर देर आपके लिए वीडियो ले के आती लगोगी थैंक यू सो मुच फ्रेंट थैंक यू सो मुच पर काविक तो मैं चनल